हलो इस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्स, वेलकम तो चैनल सबकुष्णों आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास एट मैथ का एक्सरसाइज 13A का फाइफ नमबर कोस्चन से आगे इससे पहले वाले वीडियो में आप लोगों ने पूरा फोर तक का कोस्चन कम्पलीट देखा था और इस चैप्टर के लिए इंट्रड़क्शन भी आप लोगों ने देखा था तो आज ये 13A एक्सरसाइज पूरा कम्पलीट होगा तो वीडियो पर आप लोग लाच्ट तक बने रहे हैं अगर चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को AB वराबत 30 मिमी ये जो जिवा AB दिया इसका माप दे दिया है 30 मिलिमीटर तथा ब्यास AC ये ब्यास AC है इसका माप दे दिया 34 मिलिमीटर जिवा AB की ये जो जिवा AB है इसी का कारा AB की केंदर से दूरी OD ये देखिए ये केंदर रोता हैं से यहां तका दूरी बताना है और इसके लिए देखिये चार आप्षन दिये हुए हैं इसी चारों में से कोई एक सही होगा उसी पर टिक कर देना है तो टिक करने के लिए पहले तो इसको solve करेंगे उसके बार ही देखेंगे कि कौन सा सही हो रहा है तो उस्पर टीक करेंगे तो हम लोग देखते हैं यहाँ देखिए यहाँ पर एक तिर्भुज बना समकोर तिर्भुज यह लंबा 90 अंस का कोड बनता है समकोर तिर्भुज में पाइथागोरस्पर में कायूज करेंगे और यहाँ देखिए ये पूरी लंबाई AB दे दिया जिवा AB की केंदर से दूरी ये पुछ रहा AB का दे दिया पूरा 30 मीमी तो देखिए तिरभूज में जब आएंगे इतना निकालेंगे तो ये आधा होगा 15 मीमी और ये पूरा लंबाई AC देखिए दे दिया 34 मीमी यहां तक तिरिजिया होता है आधा तूसका आधा कर लेंगे 34 का तो 17 मीमी और वहां से ये निकाल लेंगे तो पहले हम लोग लिखेंगे क्या देखिए दिया है AB बराबर दे दिया है वहां क्वेस्चन में 30 मीमी मीमी का मतलब मिलिमीटर तो AB बराबर जब 30 मीमी दिया है तो हमको तो AB नहीं तिरिभूज का ही चाहिए तिरिभूज इतना है तिरिभूज में AD है तो AD हम लोग निकालेंगे लिखेंगे इसलिए AD बराबर जो ये AD निकलेगा ये क्या होता है AB का आधा होता है तो AB का आधा को हम लोग ऐसे लिखते हैं दो से भाग करके और बराबर AB की जबाबर हम लोग लिख लेंगे देखिए AB की जबाबर तीस तीस बटे दो होगा भाग करेंगे तो हो जागा पंदरह मीमी अब देखिए जो AD दूरी निकल गया ये ये हो गया कितना पंदरह मीमी और अब हमको इस तिर्भूज के लिए AO चाहिए पुरा AC लंबाई दखिए दे दिया 34 मीमी हम लोग फिल लिखेंगे चुंकि AC बराबर दे दिया 34 मीमी लेकिन हमको AC नहीं चाहिए हमको तिर्भूज में चाहिए इतना ये AC पूरा यहां तक है तो AO हम लोग निकालेंगे लिखेंगे इसलिए AO बराबर इस AC का आधा होगा AO तो लिखेंगे AC बाई 2 और AC देखिए 34 आए तो 34 बाई 2 हो जाएगा और भाग करेंगे तो हो जाएगा 17 मीमी अब देखिए जहां हमको AO पता हो गया AD पता हो गया तो हम लोग OD निकाल सकते हैं यही OD पूछा है तो हम लोग फार्मूला लिखेंगे लिखेंगे तिरभूज ADO में Pythagoras परमे से Pythagoras परमे से अब पाइथा गोरस परमे क्या होता है कर्ड का स्क्वाइर कर्ड AO है तो AO का स्क्वाइर बराबर लंब का स्क्वाइर लंब OD है तो OD का स्क्वाइर पलस आधार का स्क्वाइर होता है आधार AD है तो AD का स्क्वाइर अब देखिए, सब का मान रखते हैं, AO का मान यहां देखिए निकल गया, 17 मीमी तो 17 का स्क्वाइर कर देंगे, बराबर OD, OD देखिए यही पूछा है, तो OD के जगा पर हम लोग OD ही रहने देंगे, OD का स्क्वाइर, प्लस, AD का भी मान यहां हमने निकाल लिया, 15 मीमी तो रख देंगे, 15 का स्कॵाइरर, और इसी को स्वाइर कर लिया ना है, तो हम लोग यहां देखते हैं, तो अब हम लोग, यहां स्क्वाइर करेंगे, इसके बाद, तो देखिए 17 का स्कॵाइर, 17 का स्कॵाइर, मतल поступ, दो बार जब 17 गुळे 17 करेंगे, तो होगा 289 बराबर, OD का स् स्क्वायर ही और प्लस 15 का जब स्क्वायर करेंगे तो हो जायागा 225 15 पर 2 का मतलब 15 गुड़े 15 करेंगे तो 225 होगा और यहां 17 गुड़े 17 करेंगे तो 289 हमको OD निकालना तो 225 को इधर करेंगे तो 289 माइनस हो जायागा प्लस में है बराबर की इधर आएगा तो माइनस में 225 और इधर बचेगा OD का स्क्वायर अब देखिए 289 में से हम लोग 255 को घटा लेंगे तो जब घटाएंगे तो हो जागा 64 बराबर OD का स्क्वायर हम कोई स्क्वायर में मान नहीं चाहिए केवल OD चाहिए स्क्वायर को इधर करेंगे तो ऐसे रूट में हो जायागा 64 और बराबर इधर हो जायागा OD अब रूट का मतलब इसका बर्गमूल निकालेंगे 64 का बर्गमूल होता है प्लस माइनस 8 बराबर OD तो प्लस और माइनस में आया है तो लंबाई हमेशा प्लस में होता है इसलिए माइनस को हम लोग छोड़ लेंगे लिखेंगे इसलिए OD बराबर 8 मीमी सब मीमी में दिया है तो हम लोग मीमी लिखेंगे अब यहाँ देखिए आठ मीमी में आप सम फोर्थ नमबर हा तो इस वाले पर ठीक करेंगे यह सारा काम रफ का होगा जब दिकल्पी कोस्चन देंगे तो रफ पर सॉल्व करके तब ठीक लगा लेंगे तो इस तरह से सॉल्व करना है आवा हम लोग शिक्स नमबर कोस्चन देखते हैं तो दखिए कोस्चन नमबर सिक्स दिया है, पास्ट चित्र में बरित का केंद्र ओ हा, तिरिज़या ओ यह तिरिज़या ओ यह तिरिज़या हा वो से देखिए यहां तक मिल गया तो तिरिजया हो गया और यह यहां पर लंब भी है करा है लंब तिरिजया वो CD खीची गई है रेखाखंड CD की माप होगी अब देखिए यह रेखाखंड CD के वाले यहां से यहां तक का जो CD है यहाँ से यहाँ तक इसी का माप पूछा है तो हम लोग इसका माप पहले नहीं निकाल पाएंगे पहले हमको क्या करना होगा इस तिरिभूज से हमको यह दखिए निकालेंगे OA पांच से मी दिया है OA यह दखिए तिरिजा दे दिया है पांच से मी का यह और AB, ये AB पूरा 8 सेमी दिया, तो हम लोग पहले ये पता कर लेंगे, इतना दूर तिर्भूज के लिए 4 सेमी हो जागा और जब ये 4 सेमी हो गा तो यहाँ साम लोग सबसे पहले OC निकालेंगे, OC जब निकाल लेंगे इतना दूरी तो ये पूरा नहीं बताना हमको इतना बताना तो ये पूरा भी पता है पूरा यही है देखिए पांच से में है तो ये भी पांच से में क्योंकि ये भी तिरिज़या है ये भी तिरिज़या हमें सा बराबर होता है तो जब ये 5 से में है तो ये पूरा OD की लंबाई 5 से में है अगर उस 5 में से अगर हम इतना निकालना तो ये हमको पता होगा तो इसलिए पहले तिरी भूज से हम लोग निकालेंगे तो लिखेंगे क्या लिखेंगे O A बराबर दिया है ये O से A तक की जो लम्बाई दिया है 5 से मी दिया है 5.0 का मतलब 5 ही हुआ यहां से देखिए A C हम लोग निकाल लेंगे A B की लम्बाई देखिए दे दिया 8 से मी इसलिए हम लोगों को निकालना A C तिर्भूज के लिए तो A C का लम्बाई क्या होगा A B का आधा होगा पूरा A B है A B का आधा ये होगा तो A B बाई 2 करेंगे A B 8 है 8 मान रखेंगे तो 8 बटे 2 भाग करेंगे तो 4 से मी ये देखिए A C की लम्बाई अब हमको मिल गई ये 4 से मी और ये 5 से मी तो इस तिर्भूज से हम लोग पाइथागोरस परमे लगा लेंगे लिखेंगे तिर्भूज A C O में पाइथागोरस प्रमे से अब पाइथागोरस परमे क्या होता है कड का स्क्वाइर कड O A है तो O A का स्क्वाइर बराबर लम्ब का स्क्वाइर लम्ब O C है तो O C का स्क्वाइर प्लस तो देखिए कड का स्क्वाइर बराबर हमने लिखा लंब का स्कॉार, लंब O.C. है तिर भूज में और पलस, आधार देखिए A.C. है तो A.C. का स्कॉार अब सब का मान रखते हैं हम लो O.A. देखिए दे दिया, 5 से में तो 5 का स्कॉार बराबर O.C. O.C. का मान हमको निकालना है तो O.C. का स्कॉार पलस A.C. देखिए 4 से में हमने निकाल लिया है तो 4 का स्कॉार करेंगे 5 का स्कॉार 25 बराबर O.C. स्कॉार पलस 4 का स्कॉार 16, 16 को इधर करेंगे तो माइनस होगा 25, माइनस 16 बराबर O.C. का स्कॉार 25 में से 16 गटाएंगे तो 9 बराबर O.C. का स्कॉार हमको OC निकालना है अब OC बराबर स्क्वायर को इधर करेंगे तो रूट में होगा 9 9 का बर्गमूल हम लोग निकालेंगे तो OC बराबर हो जाएगा 3 semi में सब दिया है तो semi हो जाएगा बर्गमूल पलस माइनस में आएगा तो हम लोग पलस वाला ही केवल लेंगे अब देखिए जब हमने OC की लंबाई निकाल लिया तीन से मी और OD हमको पूछा क्या है देखिए ध्यान दिजिए का केवल CD पूछा है यहां से यहां हमको पता है OD की लंबाई कितनी होगी जितना यह लंबाई है क्यों क्योंकि एक बिरित में जितने भी तीरिजिया खीचेंगे सभी तीरिजिया बराबर होंगे तो जब बराबर होंगे तो यहां एक तीरिजिया देखिए दिया OE 5 से मी तो O D भी तीर जया है ये भी बना पर होगा मतलब पूरा यहां से यहां तक 5 से मी होगा और 5 से मी में से O C पता है यह देखिए 3 से मी पूरा 5 से मी और इतना 3 से मी तो यह हमको पता हो जागा 5 में से 3 को घटा लेंगे तो लिखते हैं वाई हम लोग लिखेंगे चुंकि OA और OD तिरिजया है OA और OD तिरिजया है इसलिए OA बराबर OD होगा, दोनों बराबर होंगे और बराबर OA देखिए कितना है OA पास से मी है, तो OD भी पास से मी हो जायागा अब जब OD पास से मी हो गया तो हमको CD निकालना लिखेंगे, इसलिए CD बराबर इस CD बराबर क्या होगा OD पूरा बड़ा वला है OD में से हम लोग माइनस कर लेंगे ये CD निकालना तो हम लोग OD में से इस वाले को माइनस कर लेंगे OC को तो OD देखिये है कितना? 5 से मी तो 5 में से OC हमने यहां निकाला है देखिये 3 से मी, 5 में से 3 घटाएंगे तो यही हमारा CD की लंबाई आ जाएगी 2 से मी यही अंसर हो जाएगा तो इस तरस question को solve करना है उसके बाद देखिये 2 से मी आया है तो यहाँ 2 से मी जीरो से मी है इसी पर टिक कर लेंगे तो अब हम लोग इस exercise का last question question number 7 देखते है इसमें सत्य और असत्य कथन चाटी है इसमें सत्य और असत्य बताना कौन सत्य लिखा गया इस figure को देखके बताना है और कौन सत्य है तो हम लोग देखते है कह रहा है AC बराबर CB कह रहा है AC बराबर CB क्या यह और यह दोनों बराबर होंगे तो आप लोग लिखेंगे सत्य है लिखेंगे पहले वाले को सत्य है क्यों? क्योंकि यह हमने बताया था जब कोई केंदर से किसी जीवा पर लंब डाला जागा तो लंब दो भागों में बाठता है हमने बताया था दो बराबर भागों में हमने दो पर में बताया था पलों को तो ये दोनों बराबर होंगे AC बराबर CB यानि कि सत्य दियाब यहां देखते हैं कहा रहा है AB बनाबर AC का आधा जो ये AB कहा रहा है AC का आधा है देखिए उल्टा का है AB को कहा रहा है AB को कहा रहा है AC का AC का आधा है तो आधा का है देखिए उल्टा दी यहा है मतलब और सत्य है यहां देखिए कहा रहा है AB बनाबर 2AC मतलब दूना है AC का जो AB है AB जो है ये पूरा बढ़ा वाला AC का क्या है दूना है का रहा है तो सही है देखिए AC इतना ही है इसका दूना होता है ये तो वही का रहा है AB जो है AC का दूना है मतलब सत्य है यहां देखिए OC बराबर का रहा है ये OC बराबर OA²-AC² रूट में तो इसको समझने के लिए क्या करेंगे पहले फार्मूला आप लोग लिग के समझ लेंगे कैसे यहां से देखिए हम लोग ऐसे थोड़ा सा लिखते हैं कड का स्क्वाइर कड का स्क्वाइर बराबर होता है लंब का स्क्वाइर प्लós आधार का स्क्वाइर स्त्रिभुच के लिए तो देखिए यह होगा अब यहां से देखिए क्या कहा है OC बराबर तो हम लोग ठोड़ा सा लिखते हैं OC के लिए कहा है तो हम लोग इसको इधर कर लेते हैं तो यहां होगा OA² और यह इधर आएगा तो माइनस में AC² होगा और बराबर बचेगा क्या OC² यही OC² बराबर कहा है देखिए OC बराबर इस्क्वाइर को हम लोग इधर जब करेंगे तो बर्गमूल में होगा मतलब रूट में हो जाएंगे यह O A square minus A C square बराबर इधर बचेगा केवल O C तो देखिए O C बराबर O A square minus A C square देखिए वही हो रहा है फार्मूला तो इसका मतलब यह क्या है सत्य है और यहां से अब देखिए कहा रहा है A C बराबर A C बराबर कहा रहा है O A square plus O C square तो इसके लिए भी हम लोग अब देख लेंगे फार्मूला को फिर से देखिए है देखिए हम लोग एक बार फिर से यहां से लिखेंगे कड का square कड है देखिए O A O A का square बराबर होगा लंब का square लंब O C है और प्लस आधार का square हम लोग यहां A C का पूछा है तो A C के लिए निकालेंगे जब तो लिखेंगे O A square इसको इधर भेज लेंगे माइनस में है यह पलस में दिया है तो मतलब यह और सत्य है तो इस तरह से पूरा यह exercise 13 A complete हुआ अब इसके अगले पार्ट में आप लोग 13 B के लिए खुछ पर्मे है उसको देखेंगे उसका introduction और फिर आगे exercise देखेंगे तो आज के लिए बस इतना है झाले